बिहार से बाहर तमाम लोग जो है वो श्रमिक ट्रेनों में आ रहे हैं उन जिने मौका मिल रहा है वो श्रमिक ट्रेन में सवारों कर आ रहे हैं लेकिन उन्हें खाना पानी मैसर नहीं है उन्हें रेलवे ने भगवान के भरोसे चोड़ दिया और लगातार ऐसी तस्वीरें आ और इस वीडियो में साफ साफ देखेगा कि किस तरह से सहरसा आने वाली ट्रेन जो है उसमें हंगामा होता है और किस तरह से ये ट्रेन जो है करनाटक से चली थी सहरसा के लिए और उसके बाद क्या हुआ भुसावल स्टेशन पहुचने पर ये सारी तस्वीर इसमें नजर आप लोग देख रहे हैं यह वो ट्रेन है जो कल बूलवर्गा से चली थी बिहार जाने के लिए और इसमें एक भी यातरी इस ट्रेन में नहीं है इसकी वज़ए यह है कि कल रात से रात यातरियों को अब तक कोई भी चीज खाने की नहीं मिली है जिसकी वज़ए से सारे य निकले हैं और यही वो ट्रेन हैं जो कल गुल बर्गा से निकले थी आप जैसा के देख पा रहे हैं इस ट्रेन में यही वो ट्रेन है लोग खाने के लिए हरताल कर रहे हैं और लोगों का धीर यहां देख कटेंगे हैं आप कल yup तो, हमाई दो सूख एक रख टाझ ऑी- Boston जैसा कि देख रहे हैं लोग खाने के लिए भाग रहे हैं और लोगों को बिल्कुल खाना नहीं दिया जा रहा है कल से लोगों को कुछ भी नहीं मिला रात के बाद से तो सुना अपने इस चात्र का दावा है कि कल रात से भूके प्यासे थे ये मजदूर जो आ रहे थे बिहार के सहरसा और इस चात्र ने एक ट्वीट भी किया और ट्वीट में इस वीडियो को शेर किया और मुहमद सरफराज अली नाम है इस चात्र का उसने ट्विट करके लिखा कि we are a group of 200 students along with other passenger on the stomach special train from Kalburgi junction करनाटक to सहरसा, train is running late by 15 hours, 15 घंटे लेट चल रही थी, we are stuck at भुसावल junction, हम लोग फस गये भुसावल junction में, और we are out of food, यानि हम लोग को खाना पानी खत्म हो गया, ऐसे में क्या करते, खाना पानी भुके प्यासे, इन चात्रों ने ट्रेन खाली कर दी, देखें ट्रेन किस तरह से खाली रही, उसके बाद ये चात्र भुसावल जब junction पर रुकी कुछ technical region की वज़ा से, या फिर कोई ट्रेन में पानी या कुछ वज़ा से रुकी होगी, वहाँ पर इन चात्र ये जरूरत है रेलवे को, कि लोग भुके प्यास से बिहाद ना आए, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है, जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते हैं दर्वंग